Hello everyone, welcome to another video, कैसे हो आप सब आई, I hope कि आप सभी अच्छे होंगे and सबसे पहले, Happy Independence Day आप सभी को तो आज वीडियो है, friends, इसमें मैं बताने वाली हूँ सांति निकेतन विश्रभारती उनिवर्सिटी के बारे में वैसे मैं बाफ ही चाहूँगी, मुझे दो दिन पहले ही वीडियो अपलोड कर देना चाहिए था बड यूटी मेरी तब्बित सही नहीं होने के कारण मैं चाह कि भी वीडियो नहीं बना पाई और अभी थुरा बेटर फील हो रहा है जो यो वीडियो है इसमें आपके सारे डाउट जितने भी आप मैसेज कर रहे हो मैं सांति-Niketan फे बना दो वो सब किलियर हो जाने वाले हैं और आने वाल एक दो और वीडियो से इसमें सभी इतने भी रिलेटेड है लाइक के सांति निकेतन का एक्जाम किस तरीके से लिया जाएगा, कब लिया जाएगा, टाइमिंग क्या है, इंस्ट्रक्शन में क्या-क्या लिखे हुए है, और वाइवा में क्या करना है, पॉट्फोलियो में क्या लेके जानना है, इंटर्वियो में खुद को कैसे प्रजे तो बस वीडियो को पुरा देखना है आपको और शैनल पर नहीं स्प्सक्राइब कर लेना है इंस्टा पर होलो कर लेना है और साथ ये बेल आइकन को फिलीक कर लिजे ताकि आपको मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिल सके तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं तो साइड में आप ये नोटिफिकेशन देख रहे चलिए इसके बारे में जान लेते हैं कि क्या क्या लिखा हुआ है तो सबसे पहले जो आपका एक्जाम होगा वो ओफलाइन होगा और भारत कला भवन में होगा मतलब आपको सांती निकेतन भूलपूर सांती निकेतन इस्ट करात कर chapter Rider की क्या अपका इक्जाम होगा वह 22 तैईश ऑर 4 यह तीन अलग जालग डेट में होगा बात कर लेते हैं कि कौन सा सब्जेट्ट जो है कौन सा सब्जेक्त जो है आपको कौँ सा डेट में होगा पहले नमर पे है आपका सेरमिक पस्पोर्ट्री एक्जाम है वह का 33 अगस्त को हो गा पेंटिंग का एक्जाम है वो गा के 18 अगस्त और चूमिस अगस्तज को हो और टाइमिंग के बात करें तो जो सेरमिक का मौर्new में और वाइवा सुभा नो बजे होगा और इस कल्चरका जो एक्जाम होगा 9-11 और वाइवा बदा दू कि जो आपका । प्रैक्टिकल एक्जाम में इसके लिए आपको दो घंडे का समय दिया जारा है नेक्स से रिपोर्टिंग टाइम के कब तक आपको पहुच जाना है तो जो नो बजे से एक्जाम स्टार्ट होगा उसको साड़े साथ बजे मौर्निंग में पहुच जाना है और जो एक्जाम एक बजे से दोबर में स्टार्ट होगा उसे मौर्निंग में साड़े ग्यारा यह आपका रिपोटिंग टाइमिंग यह है Fify आपको आदा घंड पहले होते हैं जिस टफ्ल Dallas ft 21 को और houses 191 एक्जाम असे सेड किया गया है और उसका 3rd यह होता था वो वाइवा होता था वही लोग जाके दे सकते जिसको स्लेक्ट किया गया है और साथ ही कैसे पर चले है कि वाइवा कौन को लोग दे सकते हैं तो बतादू कि क्या होता है जैसे ही आप practical exam दोगे उसके बाद होगा announcement ठीक है announcement आपके role number बोल कर आपका नाम बोल कर mic पे allowance किया जाता है मेरे time पे यही किया गया और आपको बस वहाँ पे ध्यान से सुनना है बता दिया जाएगा कि इस जगा पे सभी candidate को आ जाना है वहाँ पे announcement होगी और जिनका announcement में नाम होगा वह समझ लीजे वाइवा के लिए selected है और वह second day जाके वाइवा देंगे पहले क्या ओधा था कि पहला दिन practical exam हुआ दूसरा दिन announcement हुआ और तीसरा दिन वाइवा हुआ यहाँ पे पहला दिन practical हो रहा है देखिए announcement वह कब करते हैं क्योंकि सभी का वाइवा लेना possible नहीं हो पाता तो सभी का तो नहीं हो पाएगा तो वही है कि वह announcement करेंगे और select करेंगे कि कौन को निस्टुरेंट वाइवा दे सकते हैं उसके बाद आपको अप्लिकेशन फॉर्म में वह लेकर मत चले जाएगा जो आपने प्रक्टिकल एक्जाम के लिए अगें registration किया था वह आप अप्लिकेशन फॉर्म लेके जाएंगे उसका प्रिंट डॉट लेके जाएंगे उसके बाद लिखा हुआ कि एक ID प्रूव आपको खुद से क्यारी करना है next जे आपका certificate बोला गया है कि सारे certificate खुद ले जाने हैं और इसमें भी खुर्य करना की नेग्स depend जोयरी करने हैं तो अपको उसे बहुत रुट कर से बना दूगी कि वहां पर सिर्फ आपको प्रवाइड किया जाएगा वह भी एथिली साइस का बाकि जितने भी आपको ड्रॉइंग मतेरियल है वह आमको खुद ही क्यारी करने है जो sculpture वाले है sculpture को सिर्फ मिंन्टी प्रवाइड किया जाएगा जितने भीrete hills भूस्ट होते स्कल्प्चुर की वो सब आपको खुद करने हैं टेक्सटाइल कभी से में मिट्टी दिया जाएगा तेक्स तरीके से हैं अड नेक्स्ट है आपका लिखा हुआ कि वाइवा में फोट्पोलियो दिखा जाएगा ठीक जब का वाइवा होता है मतलब उसमें इंट प्राट फोलियू में खै़ओ के जाना वहां पर जरुरी होता है और आपके जाए ताकि आपका अच्छा इंपरेशन बन पाए कुछ आपको आ जानने को मिलेगा मिलते मैं आपसे नेक्स वीडियो में अपना ख्याल रखिए और अच्छे से प्राक्टिकल के लिए प्रिपेर हो लीजिए नमस्ते और थैंक यू पर वाचिंग और गुट नाइट